हेलो स्टूडेंट स्वागत है आपका राइजिंग सेंटर के ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं हूं मुहम्मद उसे रंसारी बहुत दिनों से बहुत सरी स्टूडेंट के लिए हिंदी मीडिया बच लॉंच किजिए तो इनी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुश ख करके आ रहा है जिसका नाम है संकल्ब बैच देखिए आपके सामने संकल्ब बैच आपका है और इस कुछ खासियत है उसके बारे में आपको हम बता देंगे कि इस बैच में आपको क्या क्या मिलने वाला तो पहला आपको जो है लाइप क्लास मिलेगा इसमें आप देखेंग तो यह live class मिलेगा प्लास्... ज़िए अगर आप किसी कारण मद्स live class नहीं कर पाते हैं तो रात में या कभी भी जबrium कस्वाइब मिलता है यही लक्चर जपके recorded form में मिल जाएंगא गारी जो recorded form में आपके पास lecture रहेंगे ना इनको आप क्या कर सकते हैं, unlimited time देख सकते हैं 18 मन तक, क्योंकि इस बैच का जो validity है, इसकी validity जो है, वो क्या है आपका 18 मन तक है, जिस दिन आप purchase करेंगे, जैसे आज purchase करेंगे, तो आज जैसे क्या रहेगा, 18 महें तक इसकी validity रहेगी, ठीक है, तो इस बैच में देखें, हम क्य क्या cover करने वाले हैं, यह जो बैच है, किस किस exam के लिए, आपके लिए बहुत ज्यादा beneficial होगा, पहला आपका देखें क्या है, SSC, target हम लोगों का क्या रहेगा, SSC, SSC में देखेंगे, तो आपका क्या है, general intelligence और reasoning रहता है, मतलब general intelligence और reasoning रहेगा, आप पूरा GS रहेगा, और technical है, ठीक है, यह technical, यह इसका syllabus है, ठीक है, अगर हम लोग क्या करने, पलस इसी में अगर mathematics पढ़ना, mathematics का मतलब क्या है, aptitude, aptitude पढ़ने, ठीक है, aptitude का मतलब क्या है, mathematics हलकाल का जो, objective type के question छोटे-छोटे नहीं होते, engineering math के हम लोग बात नहीं कर रहें, engineering mathematics की बात नहीं कर रहे है, यहाँ पर general जो math नहीं होता है, उसी को लोग के aptitude यहाँ पर बोला जाता है, ठीक है, अगर आप math पढ़ लेते हैं, तो rrb का और sscj का पूरा complete आपकी तयारी हो जाएगी, तो math का भी इसमें class चलेगा, math का भी चलेगा, यानि यह जो बैच्छ के वोल ssc के लिए नहीं है, उसका भी आप देखेंगे, तो सलेबस क्या है, आपका यह ही है, क्या है, आपका GS है, और उसमें क्यों टेकनिकल है, पचीस जीए से और नौन टेकनिकल कितना है, आपका 75 कोश्चन है, ठीक है, ऐसे ही btsc का जो आएगा, उसमें aptitude रहेगा, aptitude रहेगा, general reasoning रहेगा, और exam होगा, सब की तयारी इसी में हो जाएगे, तो एक बार आपको पढ़ना है, एक बार पढ़नेंगे, असानी के साथ आपका तयार हो जाएगा, ठीक है, इसमें आपको live class मिलेगा, live class वह recorded form में हो जाएगा, आपको study material मिलेगा, ठीक है, booklet मिलेंगे, पतले-पतले, questions वाले, औ पीडियाप form में यह मिल जाएगा, आप चाहें तो आप चाहें अगर ना तो टेल गराम पर आप सर्च कर लेंगे, वहां पर आपको मिल जाएगा, तो जो मंडे से ही, मंडे से मतलब क्या है, 30-24 तारिक से, 24 तारिक से, 24 अपरेल से जो यह बैच स्टार्ट हो रहा है, morning में 8 mol बज़ चलेगा, इस तीली स्टर्ट चलेगा, उसके नोट जो है अप्लिकेशन में पर आप चेक कर सकते हैं, हिंदी में पूरा आपका वाइलेबल है, ठीक है, हिंदी में भी इंगलिघी में बहाईगा नोट, वहां से नोट से ले सकते हैं और साथी साथ क्या है, जब कला रहेंगे ना जो आपको नोट्स बनवाए जाएंगे बहुत ज्यादा रिसर्च है तो इतन जैसा पेपर पैटान चल ला है जो लेटेश्ट टाइम का वही पुराने नोट्स नहीं बढ़ाए जा रहें बिल्कुल जो नए सलेबस के तहत जो भी पेपर पैटान कोश्चन बन जाए उसी कहनुसार रिसर्च करके मैं पढ़ाऊंगा ठीक है तो यह आपको ध्यान में आपको रखना पड़ेगा उसके बाद क्या है जब अगर आपका देखिए कोर्स तो पहले ही पहले ही पहले ही कंपलेट हो जाएगा मैक्सम से मैक्सिमम आट से नो महीने ठीक है नो मह सीधा ऑनलाइन होगा बहुत सारे बच्चे डाउट यहीं पर पूछ लेते हैं तो कई बार एकी चीज बढ़ाए जाता तो आप डाउट बहुत कम रह जाता है यानि अगर कभी डाउट होगा आप लोग डिमांड करेंगे तो फिर उसी कहना डाउट कला साब के चलते रहें अगर अगर आप यूटूब पर देख रहें तो अब्लेकेशन यहां से डाउनलोड कर लिजिए राइजिंग सेंटर सेविल जाई मास्टर लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है कोई दिक्कत हो तो कॉल कर लिजिए या तो टेलिगराम पर चले जाए ये टेलिगराम का हमार जो अफिस्यल चैनल है राइजिंग सेंटर उस पर जाकर आप सर्च कर लेंगे टेलिगराम पर मिल जाएगा वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा इसका आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है न कोई दिक्कत हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं 7275 नंबर लिग देते हैं कोई कॉल नहीं रिसीव कर पाएंगे ठीक है उसके बाद आप करेंगे तो आप से हमारी बात हो जाएगी ठीक है तो कोई भी दिक्कत हो तो आप यहां पर इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं तो इस बैच में यह सारी चीज़ें मिलेंगी चले मिलते हैं